Hello friends, AK car facts के एक और नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। और आज आपके सामने है टाटा की ज़बरदस्त फाइव स्टार सेफ्टी रेटिंग वाली माइक्रो एसयूवी tata punch. और ये इसका adventure rhythm pack है और पंच के लाइनअप में ये इसका सबसे वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट है। अगर आप किसी से भी पंच खरीदने की बात करेंगे तो सबसे ज़्यादा लोग इसी को रिकमेंड करेंगे, क्योंकि इसमें आपको ज़रूरत की सारी चीज़ें मिल जाती हैं और इसकी प्राइस भी बहुत ज़्यादा नहीं है। ये आपको एक शोरूम लगभग सात लाख दस हज़ार रुपये की पड़ जाती है। उसके बाद आप उसका पूरा फ्रंट का डिज़ाइन देखेंगे तो बहुत अच्छा लगता है। जैसे आप यहाँ पे देखेंगे तो सबसे पहले आपकी नज़र जाएगी इसके लोगो पे जो क्रोम पे दिया गया है, ये पूरा थ्री डी क्रोम पे है और उसी के साइड में ये पूरी पट्टी दी गई है और यहीं पे आपको हॉर्न की स्पेस मिल जाती है। और ये पट्टी आपकी मतलब टाटा की सभी गाड़ियों में इसी टाइप की दी जाती है। किसी गाड़ी में आपको नीचे वो पूरा क्रोम का दे दिया जाता है, लेकिन ये पूरी फैमिली वाली वो लगती है कि एक ही फैमिली की सभी कार्स हैं। उसके बाद आप नीचे देखेंगे तो ये ये चीज़ भी आपको देखने को मिलेगी कि हर जगह यहाँ पे ट्राई एरो शेप की चीज़ें मिल जाती हैं जो देखने में बहुत अच्छी लगती हैं। और ये थोड़ा सा जो फैमिलियर वाली चीज़ें होती हैं ना कि अगर आप नेक्सॉन में देख लो या किसी दूसरी कार में देख लो टाटा के, तो ये अच्छी लगती हैं। उसके बाद आप इसके मतलब डीआरएल देखेंगे तो यहाँ पे आपको नॉर्मल बल्ब भी मिल जाता है, लेकिन टॉप एंड वेरियंट में ये पूरा आपको एलईडी का सेटअप मिल जाता है। यहीं साइड में आपको टर्न इंडिकेटर मिल जाता है। उसके बाद आप डीआरएल के नीचे देखेंगे तो यहाँ पे ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में एक अंडरलाइन होती हुई जाती है जो आपको एक डीआरएल से लेकर दूसरे डीआरएल को कनेक्ट करती है और यही आपको टॉप एंड वेरिएंट में भी मिलती है। उसके बाद आप नीचे देखेंगे तो यहाँ पे आपको हेडलैम्प यूनिट मिल जाती है, लेकिन इस वेरिएंट में आपको फॉग लैम्प नहीं प्रोवाइड किए गए हैं। उसके बाद आप यहाँ पे क्लैडिंग में देखेंगे नीचे बम्पर में तो ये छोटे छोटे से आपको ट्राई एरो शेप के डिजाइन देखने को मिलते हैं जो देखने में अच्छे लगते हैं। और यही टच आपको गाड़ी के मतलब चारों तरफ आपको छोटे छोटे से ये मतलब ट्राई एरो शेप देखने को मिलते रहते हैं। और इसके बाद आप हेडलैम्प यूनिट में आप देखेंगे तो साइड में एक जो छोटी सी जगह दी गई है, ये टायर को कूल्ड करने के लिए जगह दी गई है, जिससे यहाँ से आपको एयर पास हो सके। एक चीज़ आप नोटिस करेंगे कि ये एक माइक्रो एसयूवी है, लेकिन इसका रोड प्रेजेंस बहुत शानदार है, क्योंकि इसमें आपको सत्रह सौ बयालीस एम एम की विड्थ मिल जाती है जो अच्छी खासी है। उसके बाद अगर आप बोनट में देखेंगे तो ये थोड़े से एजेस यहाँ पे मिल जाते हैं, लेकिन ये पूरी वाइट कलर की कार है तो वो थोड़े से कम दिख रहे हैं। उसके बाद आप ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे आपको वाइपर मिल जाते हैं और वहीं पे नीचे आपको वाफर भी मिल जाता है और यहीं पे ऊपर आपको नॉर्मल एंटीना मिल जाता है। और अगर हम इसकी प्राइस की बात करते हैं तो ये लगभग आपको Bhopal में आठ लाख रुपए के आसपास की मिल जाती है और ये adventure rhythm pack है। ये तो हो गई इस कार के पूरे फ्रंट व्यू की कहानी। अब हम एक बार इसका पूरा साइड का व्यू अच्छे से देखते हैं कि इसमें हमें क्या-क्या चीज़ें मिल रही हैं। तो सबसे पहले आपकी नज़र जाएगी इसकी क्लैडिंग में, जो टायर के ऊपर और पूरे साइड में आपको ये ब्लैक कलर की दी जा रही है। ये देखने में उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं लग रही, लेकिन ठीक ठाक है, क्योंकि जो आपके गेट में दी जा रही है कुछ ज़्यादा ही भर दिया गया है। उसके बाद आप देखेंगे इसकी लेंथ, तो इसमें आपको अड़तीस सौ सत्ताईस एम एम की लेंथ मिल जाती है और चौबीस सौ पैंतालीस एम एम का व्हील बेस मिल जाता है। और अगर हम हाइट की बात, बात करते हैं तो इसमें आपको सोलह सौ पंद्रह एम एम की हाइट मिल जाती है, जो अच्छी है। ये माइक्रो एसयूवी है तो उस हिसाब से ये सारी चीज़ें बहुत अच्छी हैं। उसके बाद आपकी नज़र जाएगी इसके टायर पे, यहाँ पे आपको पंद्रह इंच के टायर मिल रहे हैं और ये व्हील कवर भी आपको ब्लैक कलर में मिल जा रहा है। ये अच्छी बात है क्योंकि इसके साथ ये मैच होता है और ये पूरी क्लैडिंग मिल जाती है आपको ब्लैक कलर में, जो पूरे ही कार में आपको देखने को मिलेगी। ऊपर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको बॉडी कलर में ही ओ आर बी एम मिल जाता है और इसी में टर्न इंडिकेटर भी दिया गया है और बॉडी कलर में ही आपको डोर हैंडल भी मिल जाता है। यहाँ पे आपको कोई सेंसर वगैरह नहीं मिलता। और ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे ब्लैक पट्टी मिल जाती है एक विंडो एरिया के नीचे और यहीं पे आपको पूरा पिलर्स भी आपको डार्क कलर में ही मिलते हैं, ब्लैक कलर में। और पीछे का आप डोर देखेंगे तो ये थोड़ा सा यूनिक टाइप से दिया गया है और ये साइड से ओपन होता है, थोड़ा सा यूनिक लगता है और अच्छा लगता है। और पीछे का आप व्हील देखेंगे तो यहाँ पे भी आपको 15 इंच का ही व्हील प्रोवाइड किया गया है। अब एक बार आप इस कार का पूरा साइड से व्यू देखेंगे तो आपको अच्छा लगेगा, क्योंकि इसमें जो बीचों बीच एक लाइन जा रही है जो पीछे टेल लैंप से होके आगे वाले डोर हैंडल को टच कर रही है, वो देखने में अच्छी लगती है, क्योंकि साइड से यहाँ पे जो कर्व दिए गए हैं वो अच्छे लग रहे हैं। अब एक बार आप इस कार का पूरा रियर व्यू अच्छे से देखिए कि इसमें आपको क्या क्या चीज़ें मिलने वाली हैं। जो पीछे सबसे अच्छा लगता है वो है इसका टेल लैंप, जो देखने में बहुत अच्छा लगता है। जब इसकी लाइट ऑन होती है तो और भी शानदार टाइप की लगती है। यहाँ पे आपको पूरा ये ट्राई एरो शेप में दिया गया है, लेकिन यहाँ पे कोई भी एलईडी का सेटअप नहीं दिया गया है। ये पूरे आपको बल्ब भी देखने को मिलते हैं और यहाँ पे टर्न इंडिकेटर भी दिया गया है। उसके बाद आपकी नज़र जाएगी इसके लोगों पे, जो जैसे आपको आगे फ्रंट व्यू में मिल जाता है उसी टाइप से यहाँ पे भी दिया गया। और यहीं पे भी आपको ये पूरा क्रोम पे मिल जाता है, जैसे कि ये adventure rhythm pack है तो इसमें आपको पीछे कैमरा भी मिल जाता है और नीचे पंच की बैजिंग मिल जाती है। ऊपर देखेंगे तो हाई स्टॉप माउंटेन लैम्प मिल जाता है, डिफॉगर और वाइपर दोनों ही चीज़ें नहीं मिलती इस वेरिएंट में। छोटा सा राइनो मिल जाता है और वोकल फॉर लोकल का स्टिकर मिल जाता है। उसके बाद आप दूसरे साइड का टेल लैंप देखेंगे तो वही डिजाइन आपको देखने को मिलता है और सैंतीस लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाता है। उसके बाद आप पीछे देखेंगे तो आपकी नज़र जाएगी इसके ब्लैक कलर की क्लैडिंग में, जो देखने में मस्कुलर लग रही है। और यहीं पे आपको रिफ्लेक्टर मिल जाते हैं और छोटे छोटे से ट्राई एरो शेप में डिजाइन भी मिल जाते हैं। और पीछे ही आपको बिल्कुल पीछे यहाँ पे नीचे आपको रिवर्स पार्किंग लैंप भी दिया गया है। तो ये हो तो हो गई इस कार के पूरे बैक लुक की कहानी। अब हम देखते हैं कि इसमें हमें बूट स्पेस में क्या-क्या चीज़ें प्रोवाइड करी जा रही हैं। अब जैसे ही आप इसका बूट ओपन करेंगे तो आपकी सबसे पहले नज़र जाएगी इसके टॉप में। यहाँ पे बहुत अच्छा काम किया गया है टाटा की तरफ से, पूरा कवर कर दिया गया है और यहीं पे आपको बूट हैंडल भी मिल जाता है और ये प्रैक्टिकल है, इसे बंद करने में आसानी होती है। और इस वेरिएंट में आपको पार्सल ट्रे भी दिया जा रहा है और ये पूरा स्क्वायर शेप में है। तीन सौ छियासठ लीटर का आपको बूट स्पेस मिल जाता है और ये पूरा प्रैक्टिकल है। इसमें आपको दो तीन बड़े साइज के बैग आराम से बैठ जाएंगे। और यहाँ पे आपको बूट लैंप भी मिल जाता है और ये छोटे-छोटे सामान टांगने के लिए हुक भी दिया गया है। और आजकल टाटा की तरफ से एक बहुत अच्छा काम किया जा रहा है कि सभी गाड़ियों में पंचर रिपेयर किट भी मिल जाती है, तो कहीं भी अगर आपकी गाड़ी पंचर होती है तो आपको दिक्कत नहीं आती, आप आसानी से वो सारी चीज़ें कर सकते हैं। और अगर हम इसके स्पेयर व्हील की बात करें तो इसमें आपको 15 इंच का ही मिलता है, लेकिन एक बार मैं ओपन करके दिखा देता। हाँ, आपको 15 इंच का ही स्पेयर व्हील भी मिल रहा है और यहीं पे आपको टूल किट भी मिल रही है। ये थोड़ा सा मैनेज तरीके से नहीं रखा गया है तो थोड़ी सी दिक्कत हुई। ये तो हो गई इसके पूरे बूट की कहानी। यहाँ पे आपको ज़रूरत की सारी ही चीज़ें मिल रही हैं, क्योंकि अगर आपको बूट लैम्प मिल रहा है तो और क्या चाहिए फिर उसके बाद। तो अब हम एक बार के लिए बूट बंद करते हैं और एक्सटीरियर की तो सारी चीज़ें हमने देख ली, सारा माहौल हमने सेट कर दिया। अब हम चलते हैं और देखते हैं कि हमें Interior में क्या-क्या चीज़ें प्रोवाइड करी जा रही हैं। तो एक बार आप पूरा अगर विंडो एरिया देखेंगे तो कहीं पे भी आपको ब्लाइंड स्पॉट देखने को नहीं मिलेगा। अब आप डोर ओपन करेंगे तो सबसे पहले आपकी नज़र जाएगी इसके डोर ट्रिम में, जो देखने में अच्छी लग रही है। डार्क एंड लाइट का कॉम्बिनेशन है जो शानदार लग रहा है। कहीं पे भी आप देखेंगे तो आपको सॉफ्ट टच देखने को नहीं मिलेगा, हर जगह ही आपको हार्ड प्लास्टिक देखने को मिलता है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा टेक्सचर टाइप का दिया गया है। और यहीं पे ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में ही आपको ओपनर मिल रहा है। और यहाँ पे भी आप देखेंगे तो ये थोड़ा सा लाइट वाला जो पोर्शन है, यहाँ पे भी आपको हार्ड प्लास्टिक ही मिलता है। डोर हैंडल अच्छा लगता है। ये ओ आर बी एम को एडजस्ट करने का स्विच दिया गया है और ये पावर विंडो को मैनेज करने के पूरे स्विच दिए गए हैं। तो यहाँ पावर विंडो का पूरा सिस्टम यहाँ पे दिया गया है। उसके बाद आप यहाँ पे नीचे देखेंगे तो एक लीटर की बॉटल यहाँ पे आराम से बैठ जाएगी और अम्ब्रेला होल्डर भी दिया गया है। तो ये सारी चीज़ें अच्छी है और इसमें आपको स्पीकर भी मिल जाता है और यहाँ पे साइड में ही आपको पूरा ट्राई एरो शेप में मिल जाता है और इसमें आपको चार स्पीकर मिल जाते हैं और दो ट्वीटर मिल जाते हैं। लेकिन नीचे जो एडवेंचर वेरिएंट आता है उसमें आपको सिर्फ चार ही स्पीकर देखने को मिलते हैं। उसके बाद आपकी नज़र जाएगी इसकी सीट में, यहाँ पे आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट दिए जाते हैं जो अच्छी बात है। और उसके बाद इसकी कुशनिंग भी अच्छी है। इसमें आपको मतलब चारों तरफ से बकेट टाइप से जकड़ लेती है सीट, तो ये देखने में बहुत अच्छी लगती है। और अगर आप इसमें बैठेंगे तो आपको थकावट भी महसूस नहीं होगी। इसमें थाई सपोर्ट भी आपको अच्छा खासा मिल जाता है। और एक चीज़ आप देखेंगे जो फैमिली वाली है, यहाँ पे आपको ट्राई एरो शेप के ही इसमें टेक्सचर भी दिए गए हैं। तो थाई सपोर्ट वगैरह से रिलेटेड इसमें कोई इशू आपको देखने को नहीं मिलेगा, आपको थकावट नहीं महसूस होगी। और लेकिन एक चीज़ है कि इसमें आप सिर्फ रिक्लाइन आप एडजस्ट कर सकते हैं, हाइट को आप एडजस्ट नहीं कर पाएंगे। और इसकी हाइट थोड़ी सी ऊपर ही है तो इसमें आपको कोई इशू नहीं आएगा। उसके बाद आप पूरा डैशबोर्ड का डिज़ाइन देखेंगे तो यहाँ पे भी आपको डार्क और लाइट का ही कॉम्बिनेशन देखने को मिल रहा है। पूरी तरह से डार्क भी नहीं है, वो डार्क ग्रे टाइप का है और ये पूरा थोड़ा सा चिकना टाइप का डिज़ाइन है जो देखने में अच्छा लगता है। लेकिन एक चीज़ है, इसके एसी इवेंट देखने में बहुत अच्छे लगते हैं। और इसमें आपको ग्लॉसी भी एक ब्लैक फिनिश का ही पूरा डिज़ाइन देखने को मिल जाता है चारों तरफ। और उसी के नीचे ये पूरा लाइट में मिल जाता है और यहाँ पे आपको कुछ स्विच मिल जाते हैं ज़रूरत के। उसके नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पे ए बी सी पैडल दिए गए हैं और एक बहुत अच्छी बात है कि डेड पैडल भी दिया गया है। और डेड पैडल का आप साइज़ देखिए जो बहुत प्रैक्टिकल है और बहुत अच्छे साइज़ का दिया गया है। तो अब एक बार हम कार के अंदर बैठते हैं और अंदर देखते हैं कि हमें क्या-क्या चीज़ें मिल रही हैं। तो डोर को हम बंद करते हैं और इसको बंद करने के बाद जो धड़की आवाज़ आती है ना, वो दिल को बहुत सुकून देती है, क्योंकि ये फाइव स्टार रेटिंग वाली कार है तो ये चीज़ें बहुत अच्छी है। और ये देश का लोहा है, टाटा की कार है, तो ये सारी चीज़ें तो होनी चाहिए थी। स्टीयरिंग व्हील में क्रोम में ही लोगो मिल जाता है और साइड में आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम के कंट्रोल मिल जाते हैं, ये म्यूजिक वाले। और राइट साइड में आपको कुछ भी नहीं दिया गया है, सिर्फ आपको पीपी का हॉर्न मिल जाता है। और ये पूरा ग्रे टाइप से पूरी स्टीयरिंग है, यहाँ पे आपको कोई लेदर रैप टाइप की चीज़ें देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि ये टॉप एंड वेरिएंट नहीं है। और उसके बाद आपकी नज़र जाएगी इसके क्लस्टर पे, तो यहाँ पे आप देखेंगे तो ये पूरा एनालॉग क्लस्टर दिया गया और बीच में ही आपको एमआईडी मिल जाती है। और स्टीयरिंग व्हील के नीचे यहाँ पे आपको वाइपर को एडजस्ट करने का स्विच मिल जाता है और इधर साइड आपको हेडलैम्प यूनिट को एडजस्ट करने का स्विच मिल जाता है। और स्टीयरिंग के नीचे ही आपको की इंसर्ट करने का दिया गया है, क्योंकि इसमें आपको पुश स्टार्ट स्टॉप का बटन नहीं मिलता। और इसी के चारों तरफ आप देखेंगे तो एक रिंग लाइट टाइप की जलती हुई दिखती है जो अच्छी लगती है। और अगर हम उसके बाद म्यूजिक सिस्टम की बात करें तो इसमें आपको सात इंच का हरमन के म्यूजिक सिस्टम मिल जाता है, जिसमें आपको चार स्पीकर और दो ट्वीटर मिल जाते हैं और इसकी म्यूजिक क्वालिटी बहुत ज़ोरदार है। और एसी वेंट में देखेंगे तो यहाँ पे पूरा ग्लॉसी ब्लैक फिनिश के सराउंडिंग मिल जाती है चारों तरफ और वहीं पे हजार्ड का बटन मिल जाता है। और पूरा आप डैशबोर्ड का डिज़ाइन देखेंगे तो बहुत अच्छा लगता है, दो टाइप में दिया गया है डुअल टोन में। और यहाँ पे आपको मैनुअल एसी मिलता है, ऑटोमेटिक एसी का ऑप्शन नहीं दिया गया है। और नीचे ही आपको ये मोबाइल चार्जिंग से रिलेटेड ऑप्शन दिए गए हैं। यहाँ पे आपको सी टाइप भी मिल जाता है। उसी के नीचे यहाँ पे मोबाइल या पर्स रखने के लिए दिया गया है। ये पाँच स्पीड का मैनुअल गियर बॉक्स मिल जाता है जो देखने में अच्छा लगता है। और नीचे आप देखेंगे तो थोड़ा सा लेदर रैप टाइप का डिजाइन दिया गया है जो देखने में प्रीमियम लगता है। और ये हैंड ब्रेक है और इसी के साइड में आपको कप होल्डर मिल जाता है और इसी में आपको सिक्के वगैरह ये सारी चीज़ें आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से रख सकते हैं। आर्म रेस्ट आपको इस ऑप्शन में नहीं दिया जा रहा है इस वेरिएंट में। ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे day and night I R V M मिल जाता है और इसको आपको अपने हिसाब से ही एडजस्ट करने पड़ेंगे। ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे माइक भी मिल जाता है और ये येलो लाइट मिल जाती है, लेकिन अगर ये वाइट लाइट होती थोड़ा सा और भी प्रीमियम लगता। और टिकट होल्डर में आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको वैनिटी मिरर भी मिल रही है, लेकिन ड्राइवर साइड आपको ये चीज़ें नहीं मिल रही है। अगर हम इसकी सेफ्टी की बात करें तो इसमें हमें दो standard airbags A B S plus E B D मिल जाते हैं। एक एयरबैग आपको मिल जाता है को ड्राइवर साइड और एक मिल जाता है आपको ड्राइवर साइड। उसके बाद आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको डिसेंट साइज का ग्लव बॉक्स भी मिल जाता है। हालांकि ये थोड़ा सा छोटा है, लेकिन इसमें आपके ज़रूरत के डॉक्यूमेंट्स वगैरह ये सारी चीज़ें आ जाएंगी, फाइल्स वगैरह। उसके बाद आपको ड्राइवर साइड का गेट देखेंगे तो यहाँ पे आपको कुछ भी चेंज देखने को नहीं मिलेगा। जो ड्राइवर साइड में आपको चीज़ें मिल रही हैं वही सारी चीज़ें हैं, सिर्फ इंडिविजुअल पावर विंडो का बटन मिलता है। ये तो हो गई पूरी आगे की कहानी। अगर कुछ भी मिस हुआ हो तो आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा, जिससे मुझे भी पता चले। अब हम देखते हैं कि हमें पैसेंजर साइड में क्या-क्या चीज़ें मिल रही हैं। तो जैसे इसका आप डोर ओपन करेंगे तो सबसे पहले आप देखेंगे कि बहुत यूनिक ही टाइप से आपको दिखता है। यहाँ पे भी आपको एक स्पीकर मिल जाता है और उसी टाइप की सारी चीज़ें दी गई हैं, कुछ भी चेंज नहीं किया गया है। सिर्फ यहाँ पे भी इंडिविजुअल पावर विंडो का ही बटन मिल रहा है। एक चीज़ मैं बताना भूल गया कि इस कार का गेट पूरे 90 डिग्री में ओपन होता है, तो कार में चढ़ने और उतरने में कोई दिक्कत नहीं आती। उसके बाद आप इसकी सीट देखेंगे पीछे की तो ये पूरा फिक्स हेडरेस्ट दिया गया है, लेकिन कुशनिंग इसकी बहुत अच्छी है। यहाँ पे आपको कोई भी इशू फील नहीं होगा। सीट की कुशनिंग बहुत अच्छी है और सीट बहुत आरामदायक है और इसमें थाई सपोर्ट भी अच्छा मिल जाता है। तो अगर आप कहीं दूरी का भी सफ़र करते हैं इसमें तो आपको थकावट महसूस नहीं होगी।
और इसमें अंदर का स्पेस भी बहुत अच्छा है, इसमें आप आसानी से तीन लोग आराम से बैठ सकते हैं, लेकिन अगर थोड़े से हेल्दी हैं तो दो लोग और एक छोटा बच्चा तो आराम से ही बैठ जाएगा। अब एक बार मैं कार के अंदर बैठ के देखता हूँ कि क्या महसूस हो रहा है। तो सीट तो सच में अच्छी है, इसकी कुशनिंग सच में अच्छी है और यहाँ पे आपको ठीक ठाक लेग स्पेस मिल रहा है, बहुत ज़्यादा तो नहीं मिल रहा है क्योंकि छोटे साइज की ये कार है तो अच्छा खासा आपको लेग स्पेस महसूस नहीं होगा। और पीछे आपको यहाँ पे एसी इवेंट भी नहीं दिया जा रहा है, लेकिन इसकी कूलिंग अच्छी है। और पीछे आप देखेंगे तो डोर वगैरह, ये हैंडल वगैरह सारी चीज़ें आपको मिल रही हैं। और यहाँ पे आप पूरा डैशबोर्ड का लुक देखेंगे तो प्रीमियम टाइप लगता है, बेसिक टाइप का नहीं लगता है क्योंकि ये टॉप एंड वेरिएंट नहीं है, फिर भी आपको अच्छा खासा यहाँ पे महसूस होगा क्योंकि इसमें आपको टच स्क्रीन वगैरह ये सारी चीज़ें मिल रही हैं। ये तो हो गई इस कार के पूरे अंदर और बाहर की कहानी। और अगर हम लास्ट में इसके इंजन की बात करें तो इसमें हमें ग्यारह सौ निन्यानवे सीसी का थ्री सिलेंडर पावरफुल इंजन मिल जाता है, जो चौरासी बी एच पी की मैक्सिमम पावर और एक सौ तेरह एन एम का मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करता है। और ये पाँच स्पीड के मैनुअल गियर बॉक्स के साथ आता है और उन्नीस के एम पी एल का माइलेज भी क्लेम किया जाता है। तो आज के वीडियो में अगर कुछ भी मिस हुआ हो तो आप कमेंट करके ज़रूर बताना और इसी टाइप के और भी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक अभी कर देना। Thank you.